अलो गाईज आप सभी का स्वागत है tradingfab.in के उपर यह वीक खतम हो चुका है और इस वीकके लास्ट्रेडिंग सेशन में भी आप देख सकते है निफ्टी लाल निशन में बंद हुआ है बैंक निफ्टी भी लाल निफ्टी तो इन्वेस्टर कही ना कही कौशियस है नया लेवल जो भी आ रहा है वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर रहे है तो अभी सबसे पहले यह फाइम मिनिट का चार्ट डेख लेते हैं फिर मंडे के लिए क्या इंट्राडे लेवल से हो सकते हैं उसको ऐडेंडिफ बॉन हुआ था रेजिस्टन्स लिया नीचे आया ब्रेगडाउन लेवल ब्रेक किया फर्स तरगेट के पास यहां पर पहले तो सपोर्ट लिया दूबार असे जब तूटा ब्रेगडाउन लेवल पर्स तरगेट शेकेंड टारगेट डोणों भी अच्छे उड़ हुए फ वहां से profit booking आ रही है और फिर एक बार bottom पे यहां पर हमें bulls ने control लेते हुआ नजर आ रहा है तो अभी यह आज का scenario है Monday के लिए क्या intraday levels हो सकते हैं वो देखते हैं लेकिन सबसे पहले एक बार weekly chart को देख लेते हैं क्योंकि week खतम हो चुका है weekly chart को भी देखना ज़रूर ही है तो weekly chart को अगर analysis करेंगे तो आप देख सकते हैं यह last 5 week last 5 week से यह nifty जो है नया high create कर रहा है lifetime high create कर रहा है और higher high lower low का pattern यहाँ पर continue होते हुए नजर आ रहा है अभी यह जो candle बनी है इस week की यह भले ही red बनी है लेकिन pattern देखे higher high higher low यह uptrend का pattern बना हुआ है और नीचे अगर RSI को हम यहाँ पर study करें तो यहाँ पर rising bottom यानि कि W pattern बनते हुए नजर आ रहा है W pattern बनता है तब price में फिर एक बार हमें upside momentum देखने को मिलता है most of the time ऐसा नहीं कि W pattern आने के बाद ऐसा ही होगा most of the time 95% हमें upside momentum देखने को मिलता है अगर हम past की बात करें तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर identify किया था यह W pattern था फिर यहाँ पर यह rising W pattern था उसके बाद आप से देख सकते हैं market में किस तरह से upside momentum हमें देखने को मिलता है राइजिंग pattern राइजिंग W pattern इसे बूलते हैं तो यहाँ पर उपर price action में higher low का pattern बना हुआ है जो की up trend का है और नीचे भी rising W का pattern RSI में बना हुआ है तो यह दोनों support कर रहे हैं कि यहाँ से अभी भी हो सकता है nifty और भी उपर की तरफ हमें नए levels अची उठाते हुए देखने को मिले तो चलते हैं अभी daily chart के उपर daily chart में आप देख सकते हैं यह candle किस तरह से बन रही है अगर आप 10 जून से निफ्टी के इन candles को देखे तो काफी चोटी चोटी candle बन रही है हाला कि नए highs भी हमें देखने को मिल रहे लेकिन sustain नहीं हो पा रहा है ज्यादा करके यहाँ पर red candles आपको देखने को मिल रही है तो अभी अगर यहाँ से कोई भी correction आता है तो हमारा जो first जो support होगा immediate support वो 23,200 के पास होगा जहां से यह result लोकसभा का result था उस दिन जहां से यह call आया था 23,200 यह हमारा first support बन सकता है आप देख सकते हैं डेली चार्ट में यह जो pink line है 20 dma का यह जो pink line है यह भी almost 23,200 के पास आ रहा है जैसे ही अभी और एक दिन आगे जाएगा तो यह और ऊपर की तरफ आए जाएगा और 23,200 के पास यह major support हमें देखने को मिल सकता है तो यहां पर 23,200 सपोर्ट होगा और ऊपर की तरफ तो uncharted territory है यहां पर नए highs हमें ऊपर की त चाट का सिनारियो अभी चलते है 60 मिनट के चाट के ऊपर मंडे के लिए क्या लेवल्स बन सकते हैं आप देख सकते हो यह चार पास दिनों से continue यह pink line जो है यह support का का काम कर रही थी बार बार इसको आके यह touch कर रहा था पेनेटरेट कर रहा था और just इसके ऊपर आके close हो रहा के बीच में ट्रैप हो चुका है तो जब तक इन moving averages के बीच में रहेगा हमें यह पर ट्रेंड नहीं दिखाया ही देगा यह आपर sideways market हमें देखने को मिल सकता है तो मंडे के लिए हमारा breakdown level होगा इस blue line के just नीचे 23,428 यह हमारा breakdown level होगा first target होगा 23,410 second target होगा 23,392 यह हमारा second target होगा उपर की तरफ हमारा breakout level बनेगा इस pink line के just उपर यानी 23,527 first target होगा हमारा 23,547 और second target होगा 23,568 यह हमारा second target होगा तो यह निफ्टी के लेवल से मंडे के लिए अभी bank nifty पर चलते है bank nifty पर भी आप देख सकते हैं यह 5 minute का चार्ट है bank nifty यहाँ पर open हुआ breakout level के पास ही sustain नहीं कर पाया जैसे nifty नीचे आया bank nifty भी नीचे आया breakdown level ब्रेक हुआ first target second target अची हुआ कुछ देर यहाँ पर support लेनी के कोशिश की लेकिन second target भी जैसे ही तूटा और भी यहाँ से नीचे की तरफ हमें bank nifty जाते हुए देखने को मिला और फिर यहाँ से फिर एक बार बुल्स ने यहाँ पर फिर से comeback करने की यहाँ पर कोशिश की दो bottom लगा दिये double bottom हो सकता है यहाँ पर तो हो सकते हैं Monday में एक positive move हमें देखने को मुले तो अभी Monday के लिए क्या levels बन सकते हैं इसके लिए हम 60 minute के chart को bank nifty को भी analysis करेंगे 60 minute के chart यह रहा 60 minute का chart निफ्टी में जैसे हमने देखा कि pink line तूड़ गया और blue line ने यहाँ पर support का काम किया लेकिन आप bank nifty में देख सकते हैं फिर एक बार यह जो pink line है 20 यह में का इसने support का काम किया तो यह positive point है यानि uptrend अभी भी बरकरार है bank nifty में ऐसा हम कह सकते हैं तो मंडे के लिए bank nifty में हमारा breakdown level होगा 51.507 यह हमारा breakdown level होगा फिर्स target बनेगा around 51.434 और second target बनेगा 51.360 यह हमारा second target होगा उपर की तरफ अगर bank nifty आता है तो हमारा breakout level होगा around 51.825 यह हमारा breakout level होगा फिर्स target होगा 51.893 और second target होगा 51.967 यह हमारा second target होगा तो यह है nifty और bank nifty के intraday levels मंडे के लिए वीडियो आपको अच्छा लगे तो like, share, comment ज़रूर करें so thank you very much and happy trading करने तो